सब्सक्राइब किजिए योट्यूब चैनल एज़केशन पॉइंट को और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें अमारी नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो भ्रबरण वर्कम् डॉइ चैनल एजुकेशन पॉइंट मैं हूँ आपकी दोस्त रिपना दोस्तो पिछटे वीडियो में हमने बात की थी साथ के बारे में और आज इस वीडियो में हम बात करेंगी गयेट के बारे में तो चले जानते हैं कि get क्या होता है इसे बनाने के पीछे क्या कारण था और इसके member कौन-कौन से थे तो चले शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो तो चले स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम जान लेते हैं कि get की full form क्या है get का मतलब है journal agreement on trade and tariff तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये एक organization नहीं है ये एक agreement है जो कि तब तब चलना था जब तक कोई नई organization बन नहीं जाते get को क्यों लाया गया था get को इसलिए लाया गया था ताकि international trade को promote किया जा सके और उस पे लगने वाले trade पर लगने वाले tariff को कम किया जा सके तो इसलिए get को बनाया गया था तो अब जाल लेते हैं कि इसे कब बनाया गया था इसे बनाया गया था 30 October 1947 जनेवा में इसे 23 countries द्वारा sign किया गया था लेकिन इसे बनने के बाद ये effect में कब आया था actual form में कब आया था ये 1 January 1948 में इससे पहले जो organization बनने वाली थी वो थी ITO यानि कि International Trade Organization लेकिन कुछ कारणों से ये organization नहीं बन पाई यानि कि ये fail हो गई क्योंकि कई countries ने इस organization में sign करने से मना कर दिया जिसके कारण ये organization fail हो गई लेकिन ITO को क्यों बनाया जा रहा था ITO को इसने बनाया जा रहा था क्योंकि Second World War के पाद देश की हालत जादा खराब हो गई थी जिसके कारण में रोजगारी और लोगों को एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए मजबूर हो गई थे जिसके कारण ITO organization यानि के international trade organization की जरूरत पड़ी लेकिन कुछ देशों ने इसमें sign नहीं किया जिससे कारण ये fail हो गई तो basically cat में होता क्या था जब भी कोई trade में problem आती थी तो वो discuss की जाती थी और उसे discuss किसे सब्सक्राइब किया जाता था rounds में rounds में problems को discuss किया जाता था बात चीट के जाती थी जो भी problem थी उनको solve किया जाता था और इसे discuss करने के लिए कोई fix time नहीं था जैसे 2 साल बात हो गया या 1 साल बात discuss किया जाता है जब भी कोई trade में problem आती थी ये उसी time पर ये discussion की जाते थी और अब तक 8 discussions हो चुकी है जाने के 8 rounds हो चुके है जोकि 1st round हुआ था 1947 में 2nd हुआ था 1949 में 3rd हुआ था 1950 से 51 4th हुआ था 1956 में 5th हुआ था 1960 से 61 6th हुआ था 1964 से 67 7th हुआ था 1973 से 79 और 8th चुकी last round था हुआ था 1986 से 94 तक ये सबसे लंबा round था जिस पर हुर्गरी round भी कहा जाता है इस round में ये सोचा गया कि GAT के agreement को खतम किया जाए और एक नई organization को बनाया जाए GAT का main objective क्या था? GAT का main objective ये था कि international trade को बढ़ाया जाए employment भी व्रिधी हो और लोगों के standard of living में व्रिधी की जाए लेकिन इस agreement को जादा देह तक चलाया नहीं किया क्योंकि इसमें कई सारे problems create होई थी जैसे जब वो discussion करते थी तब उनका पूरे पूरे solution नहीं निकलते थे जिसके कारण थोड़ी problems हो जाती थी जैसे number one है limited to removing tariff of goods agriculture and textile were excluded जिसका मतलब ये था कि ये get सिर्फ goods पर लगने वाले tariff को ही remove करते थी agriculture और textile इसमें include नहीं थी number two get was applicable only on trading or merchant goods जिसका मतलब था कि get केवल goods पर ही लागू होता था किसी और चीज़ पर नहीं third है participating countries were not called members but contracting parties जिसका मतलब ये था कि जो parties paid countries थी उन्हें members नहीं माना जाता था वो सिर्फ contract parties माना जाता था तो और भी ऐसी कई सी problem से जिसके कारण इस agreement को आगे नहीं चलाया गया और क्यूंकि ये एक agreement था और कई कंटियों का जादा contribution था और कईयों का कम था तो इस कारण से भी इस agreement को आगे नहीं चलाया गया और नई organization को बनाया गया जिसे कहते हैं WTO WTO का मतलब है World Trade Organization जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और इस चैनलन को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू सो मच